बच्चों आप पढ़ रहे थे क्लास 11th का फोर्थ चैप्टर रासायनिक आबंधन और आणविक संरचना। उसमें हमने सबसे पहले कहां से स्टार्टिंग की थी, एक बार आपको मैं रिवीजन करा देता हूं, ठीक है, जिससे आपको पता रहे कि हाँ भाई अब क्या-क्या पढ़ चुके हैं, क्या-क्या चीजें बाकी है। तो सबसे पहली क्लास में हमने क्या देखा था, पहली क्लास में हमने देखा था क्या, आयनिक बॉन्ड, यानी कि आयनिक बॉन्ड भाग प्रथम, यानी कि वहां पे हमने आयनिक बंध के बारे में जाना था। रासायनिक आबंधन क्या है इसकी शुरुआत हमने कर दी थी, ठीक है भाई। बढ़े हम अगली क्लास की ओर। अगली क्लास में भी हमने आयनिक बंध का छोटा भाई पढ़ा था, ठीक है, यानी कि पार्ट टू। अच्छा जी, अगली क्लास में कहां पे आए, एक वैज्ञानिक आए बहुत ही फेमस, जिन्होंने तहलका मचा दिया किसमें, रासायनिक आबंधन की श्रेणी में। उसी क्रम में कौन सा स्ट्रक्चर ला करके, लुईस स्ट्रक्चर ला करके, यानी कि अगली क्लास में हमने क्या पढ़ा, कोवेलेंट बॉन्ड, यानी कि उन्होंने लुईस संरचना के आधार पर बताया कि कोवेलेंट बॉन्ड क्या होता है, कैसे बनता है, यानी कि इलेक्ट्रॉन शेयरिंग के आधार पे सहसंयोजक बंध कैसे बन रहा है। उसकी अगली क्लास में हमने बात की थी यहां पे किसकी भाई, जो कि हमारी लास्ट क्लास थी, वीबीटी, बोले तो वैलेंस बॉन्ड थ्योरी। क्या इतनी बात क्लियर है सभी को? अच्छा सर, वैलेंस बॉन्ड थ्योरी में हमने क्या पढ़ा था, वैलेंस बॉन्ड थ्योरी में हमने अतिव्यापन यानी कि ओवरलैपिंग की बात की थी, जहां पे क्या हो रहा था, यदि हम बात करें तो यहां भी कोवेलेंट बॉन्ड बन रहा था, बस अंतर ये आ गया था, इस वाली जगह तो हम क्या कर रहे थे, इलेक्ट्रॉन्स को शेयर कर रहे थे। अब यहां पे, अब यहां पे हम क्या करने लग गए, यहां पे जो एरिया होता है ना बाबू, उसको हम शेयर करने लग गए, एरिया हम यहां पे शेयर करने लग गए, ठीक है, एरिया हमने शेयर किया। अब अगली जो क्लास है वो है आज की कक्षा नंबर कौन सी अपनी, ग्यारहवीं, अध्याय चार भाग पांच, अतिव्यापन के प्रकार। काफी अच्छे से पढ़ना, क्योंकि इसके बाद जब हम संकरण पढ़ेंगे, ठीक है, वैसे तो ये संकरण के बाद का प्रोसीजर है, लेकिन पहले हम समझ लेते हैं अतिव्यापन क्या होता है, या पहले भी देख चुके हैं, आज सिर्फ और सिर्फ इसके प्रकारों के बारे में बात करेंगे। तो आइए अतिव्यापन की यदि हम बात करें तो अतिव्यापन में पहला देखो भाई, सबसे पहला आता है इसमें क्या, अक्षीय अतिव्यापन, जिसे अंग्रेजी में बोला जाता है एक्सियल ओवरलैपिंग। क्या बोला जाता है, एक्सियल ओवरलैपिंग। सर अक्षीय अतिव्यापन से हमने बचपन में पढ़ा था, कक्षा नौ और दस में कुछ सिग्मा सिग्मा करके कुछ आया था, जिसे बोला जाता है सिग्मा बॉन्ड, ठीक है। दो तरह के बॉन्ड यहां पे हम पढ़ेंगे, एक तो सिग्मा और एक क्या रहेगा, पाई बॉन्ड। जो सिग्मा बॉन्ड है ना, वो भाई मेरे अक्षीय अतिव्यापन से बनता है। जैसे कि मान लीजिए हम बात करते हैं सबसे पहले किसकी, यहां पे सबसे पहले मुझे मान लीजिए बनाना है क्या, H2 मुझे बनाना है। तो आप बोलेंगे भाई यहां पे हाइड्रोजन दो हैं तो कोई दिक्कत नहीं, दो हाइड्रोजन जुड़ेंगी, सिग्मा बॉन्ड वहां पे जाकर के बनेगा।
ठीक है, तो यानी कि एक हाइड्रोजन ये रहा, एक हाइड्रोजन ये रहा, दो हाइड्रोजन हो गई और सिग्मा बॉन्ड यहां बनेगा। अच्छा, यदि मैं आपसे पूछना चाहूं हाइड्रोजन का, यदि हाइड्रोजन की हम बात करते हैं तो हाइड्रोजन कितने पे आता है, एक पे आता है, यानी कि वन एस वन, वन कर लो यहाँ पे, one S one, one S one यानी कि बाहरी कक्षक कौन सा है यहाँ पे, तो आप बोलेंगे सर बाह्य कोश की हम बात करें तो बाह्य कोश यहाँ पे वन एस है, ठीक है, और वन एस है और एस का आपको आकार यहाँ पे पता है क्या होता है भैया, ये होता है बिल्कुल गोलाकार, ठीक है। आई बात समझ में, पी का भी आपने पढ़ा है, डी का भी आपने पढ़ा, एटॉमिक स्ट्रक्चर आपने पढ़ा होगा, ठीक है, उसके बाद में भी ये आपको मैंने रिपीट करवा दिया था। अच्छा जी, अब यदि मैं बात करता हूं यहां पे तो आप बोलेंगे सर यहां पे दो हाइड्रोजन हैं, कितने हाइड्रोजन हैं, दो हाइड्रोजन है, तो इसका मतलब दो गोले आ गए। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री को रट्टा नहीं लगाना है, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री को समझना है, फिर बाद में रट्टा लगाना है। क्लियर है बात, ठीक है। तो दो यहां पे गोले आए, दो गोले जैसे ही यहां पे आएंगे तो भाई इनके बीच में क्या होगी, इनके बीच में ओवरलैपिंग होगी। अब क्या करो, इस भाई को थोड़ा सा इधर बढ़ाओ, ये बोलेगा ये बढ़ेगा तो मैं भी इधर बढ़ूंगा। दोनों को जैसे ही हमने यहाँ पे सुमेलित किया तो उससे एक स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार का मुझे नजर आ गया। अब यहां पे ये जो हुआ है ना भाई, इसे ही तो बोला गया है यहां पे क्या, ओवरलैपिंग, बोले तो अतिव्यापन। अब यहां पे आप देख पा रहे हैं यहां पे इलेक्ट्रॉन शेयर नहीं हो रहा है। अब यहां पे अतिव्यापन का कॉन्सेप्ट है, वीबीटी का कॉन्सेप्ट से यहां पे अतिव्यापन हमें मिला है। और यहां पे हमने अब क्या कर लिया, यहां पे हमने क्या कर लिया, रीजन का शेयर कर लिया, रीजन का शेयर हमने कर लिया। अब यहां पे इलेक्ट्रॉन्स की हम बात नहीं करेंगे और इसके थ्रू कौन सा बॉन्ड बनेगा, कोवेलेंट बॉन्ड यहां पे बनेगा। कोवेलेंट बॉन्ड यानी कि हिंदी में बोला जाता है क्या, सहसंयोजन बंध, ठीक है। सहसंयोजक बंध एक बना है, कितना वहां पे सिग्मा, एक सिग्मा बना है हाइड्रोजन से हाइड्रोजन जुड़ करके। चलो जी, बहुत अच्छी बात है। तो आपने एसएस जान लिया पहला, दूसरा देखते हैं एसपी। अच्छा, एसपी अतिव्यापन की बात करो। एसपी अतिव्यापन का सबसे बेहतरीन एग्जाम्पल मेरी नजरों में हाइड्रोजन और यहाँ पे क्या है, फ्लोरीन, ठीक है जी। अच्छा, हाइड्रोजन का परमाणु क्रमांक कितना होता है, तो आप बोलेंगे सर हाइड्रोजन का एक होता है। फ्लोरीन की हम बात करें तो नोबल गैसेस से पहली जो नोबल गैसेस आती है यहाँ पे हीलियम के बाद में, वो क्या है भाई, नियॉन। उसके पहले क्या है, नौ नंबर पे फ्लोरीन, तो नौ नंबर पे हो जाएगा। चलो भाई बहुत अच्छी बात है, तो याद है तुम्हें तो, तो इसका कितना हो गया, नौ। अच्छा, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास मैं आपसे बनाने को बोलता हूं तो आप क्या बोलेंगे सर, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास सर सीधा सीधा भर दो। यदि मैं यहाँ पे वन एस को बनाना चाहूं तो दो यहाँ पे भर गए। अच्छा, टू एस को बनाना चाहूं, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ चले गए।
पी वाले में कितने हैं? पी वाले की बात करें तो पी में कितने आ सकते हैं? छह आ सकते हैं, यानी कि एक दो, ठीक है, एक यहां पे आया, एक यहां पे आया, एक यहां पे आया। हंड रूल आप बाबू जितने भी लो पड़े हैं सब लगा देंगे यहाँ पे, ठीक है। फिर एक यहाँ आएगा, एक यहाँ आएगा। अच्छा कितने हो गए भाई? पांच हो गए। क्या छठा डालोगे क्या? बिल्कुल ही डालोगे भाई, दस का हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या चला जाएगा, यहाँ पे दस का हो जाएगा, नियोन का बन जाएगा, वो हमें बनाना नहीं है, ठीक है भाई, क्लियर है बात। चलो जी, अब यदि यहाँ पे बात की जाए तो आपको एक बात यहाँ पे नजर आ रही होगी कि सर यहाँ पे फ्लोरीन का तो आपने ये बना दिया, अब यहाँ पे हाइड्रोजन का बनाओ। हाइड्रोजन क्या होता है तो आप बोलेंगे sir one S one, one S में कितना इलेक्ट्रॉन आएंगे? एक इलेक्ट्रॉन आएंगे, एक इलेक्ट्रॉन ऑपोजिट स्पिन का तो यहाँ पे डाल नहीं सकते, सिर्फ और सिर्फ एक स्पिन, वो कौन सा, ऊपर लगा करके एक तीर लगा दो, ठीक है। ऑपोजिट स्पिन इसलिए नहीं आएगा क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन का जो परमाणु क्रमांक है वो दो नहीं है, वो कितना है, एक है, इसलिए यहाँ पे ऑपोजिट वाला नहीं आ पाएगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है। क्लियर है भाई बात, ठीक है। अच्छा, इसको यदि हम बनाना चाहें तो आपको पता ही है क्या होता है, गोला होता है। अच्छा, अब यहाँ पे थोड़ी सी बात को ध्यान से समझना। यदि यहाँ पे हम बात करें तो दे, देखिएगा कि इस वाली जगह से, इस वाली जगह से कौन सा यहाँ पे आ, कोश आएगा, कक्षक आएगा, तो आप बोलोगे सर यहाँ से, सर यहाँ से मुझे पता है, जहां तक कि बताया था कि सिग्मा बॉन्ड उतने ही बनते हैं। क्या बोला मैंने? सिग्मा बॉन्ड उतने ही बनते हैं जितने यहाँ पे अनपेयर इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो भाई यार ये तो अनपेयर नहीं है, इसका तो जोड़ा बना हुआ है, ये भी जोड़ा बना हुआ है, अरे भैया ये सिंगल हो गया, ये बना लेगा। और ये कौन सा है, तो आप बोलेंगे पी है, पी की शेप क्या होती है, ऐसी होती है। अब आप क्या करोगे यहाँ पे, अब आप क्या करोगे, अब ये हाइड्रोजन का इधर से आएगा, ठीक है। अच्छा यहाँ पे ऐसे करके ये पी का आ गया, ठीक है, दोनों में अतिव्यापन होगा। जैसे ही अतिव्यापन हुआ तो अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे कुछ इस प्रकार की आपको शेप मिल जाएगी, ठीक है। सर ये क्या हो गया यहाँ पे भैया, ये अतिव्यापन हो गया जो इतनी देर से मैं आपको समझा रहा हूं, ठीक है। तो ये क्या हो गया यहाँ पे ओवरलैपिंग, यानी कि अतिव्यापन, ठीक है। हिंदी वाले इंग्लिश वाले ध्यान से देख लो, अतिव्यापन और यहाँ पे ओवरलैपिंग, इसी को हम बोलेंगे। क्या इतनी बात क्लियर है? ठीक है, यानी कि इसके बाद में हमें क्या मिला है, यहाँ पे इस तरह का कुछ स्ट्रक्चर देखने को मिल जाता है, ठीक है। हाइब्रिडाइजेशन की भी हम बात करेंगे, वह सबसे लास्ट में हम करेंगे। चलो जी, यानी कि अतिव्यापन किन किन के बीच में हुआ है, दो विभिन्न विभिन्न परमाणुओं के बीच में हुआ है। सबसे बड़ा अंतर यही है। अतिव्यापन किसके बीच में होगा, फटाफट से बोलो, दो अलग अलग परमाणुओं के कक्षक के बीच में। और जो संकरण, जो हाइब्रिडाइजेशन होता है उसे बोला जाता है इंटरमिक्सिंग, वो किसके बीच में होती है, एक एटम के जो डिफरेंट डिफरेंट ऑर्बिटल होते हैं ना, वो संकरण करके, वो इंटरमिक्सिंग करके यहाँ पे क्या बनाते हैं, समान ऊर्जा और समान आकार के, लिखने की जरूरत नहीं है, अगली क्लास में लिखा दूंगा, समान ऊर्जा और समान आकार के वहां पे अलग अलग संकरित कक्षक बनते हैं। फिर वो किस में पार्ट लेते हैं, वो आकर के अतिव्यापन में पार्ट लेते हैं। क्लियर इतनी बात? बढ़े आगे, यानी कि एक हमने कर लिया गया यहाँ पे एसपी। अच्छा जी, बढ़ो आगे, कहानी को थोड़ा सा और आगे बढ़ाओ। अगला है क्या यहाँ पे भाई, P P. Sir P P, P P का मतलब क्या हो गया कि सर यहाँ पे पी का मतलब ये हो गया कि दोनों का पी पी ऑर्बिटल भाग लेना चाहिए। बेहतरीन उदाहरण आप देख सकते हैं एफ टू, ठीक है। अच्छा फ्लोरीन की हम बात करें तो यहाँ पे कुछ इसी प्रकार से मिला था हमें, ठीक है। अच्छा एक इलेक्ट्रॉन ये वाला और सेम एक और कॉपी पेस्ट करके एक और बना दो ये वाला फ्लोरीन का। तो अब यहाँ पे दोनों फ्लोरीन का जो अनपेयर इलेक्ट्रॉन रहेगा वो भाग लेगा, दो सिग्मा बॉन्ड बनेंगे, एफ टू बन गया। अरे बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ है, सिग्मा बॉन्ड बनेगा, सिग्मा बॉन्ड बनते ही यहाँ पे क्या हुआ भैया, ये ओवरलैपिंग हो गई, ठीक है। सर एक, एक सिग्मा बॉन्ड बनेगा, दो नहीं बनेंगे, ठीक है, क्योंकि एक एक यहाँ पे भाग ले रहे हैं, एक इसका ले रहा है, एक उसका ले रहा है, तो यहाँ पे एक सिग्मा बॉन्ड बनेगा और यहाँ पे ओवरलैपिंग होगी। ओवरलैपिंग किस प्रकार से होगी गुरुदेव बता दो एक बार, नहीं आ रहा है तो समझ में। एक इधर से आया, ठीक है, एक इधर से आया, इसको इधर सरकाओ, इधर को इसको सरकाओ, ये लो भाई, ठीक है, ये इस प्रकार से करके, ये इस प्रकार से करके ओवरलैपिंग यहाँ पे हो गई। ओवरलैपिंग जैसे हुई तो आपको क्या हुआ, ये वाला स्ट्रक्चर, या फिर आप एक और बनाना चाहो इसका स्ट्रक्चर तो एक और स्ट्रक्चर इस प्रकार का बन सकता है। इसको कैसे बनाएंगे, ये ऐसे करके, ठीक है, इसको थोड़ा सा इस प्रकार से कर दो, यहाँ पे गुंडी पहना दो, ये लो जी, क्लियर है इतनी बात। यानी कि ये वाला बना लो या ये वाला बना लो, बात यहाँ पे सेम ही है, बात अलग नहीं होने वाली है, ठीक है भाई। बढ़े आगे, चलो जी। अब इसके जो इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल हैं जो कि एग्जाम में आते रहते हैं उनके ऊपर थोड़ा सा गौर करना। सबसे पहले हम बात करते हैं S plus D X square minus Y square की। S plus D X square minus Y square की। इसका अर्थ क्या हो गया कि सर एस जो रहेगा वो क्या आएगा, एक गोला लेकर के आएगा। अच्छा सर डी में हमने तीन प्रकार के पढ़े थे, लेकिन डी में हम यहाँ पे कौन सा देख रहे हैं, X square minus Y square वाला, और उसकी आकृति आपको पता है वो कौन सी होती है, कुछ इस प्रकार से होती है, एक पत्ती ऊपर एक पत्ती नीचे, एक पत्ती बाएं एक पत्ती दाएं, तो इस प्रकार से बनने वाला है। बना के दिखाऊं, ये लो भाई, एस यहां पे आया, ठीक है भाई। अच्छा सर ये इस प्रकार से था क्या, ऐसा कुछ, ठीक है, और ये इस प्रकार से होगा फिर शायद, ये लो जी। अब यहां पे अतिव्यापन कैसे करेंगे, ये इधर जाएगा, ये इधर आएगा, तो यहां पे जो इसका ये वाला भाग है ना, ये इस भाग से क्या करेगा, अतिव्यापन करेगा। दिखा देते हैं एक बार इसको फिर से, ये हुआ, ठीक है। अच्छा इसको देखो, इस प्रकार से, इस प्रकार से, इस प्रकार से, इस प्रकार से, और ये भाई यहां पे क्या हो गया बताएंगे जल्दी, इसको क्या बोला जाएगा, इसी को बोला जाएगा ओवरलैपिंग।
ओवरलैपिंग बॉन्ड बन गया, काम खत्म, ठीक है, पैसा वसूल। चलो भाई आगे बढ़े, अब कहानी को थोड़ा सा और आगे लेकर के चलते हैं। ये s plus d x square minus x square minus y square का है। अगला देखना, अगला है यहाँ पे क्या भैया, अगला है पार्श्व अतिव्यापन। क्या बोल रहे हैं, पार्श्व अतिव्यापन। अच्छा एक और एग्जांपल देख लो इसको, यदि एक और देखना चाहते हो तो सेम सेम ले लो यहाँ पे, x square minus y square वाला। इसको कैसे बनाया भाई, इसको देखो, इसको किस प्रकार से बनाया जाएगा, d x square minus y square है plus d x square minus y square, यानी कि दोनों यहाँ पे कजिन आ गए हैं। अब इसको समझो ध्यान से, एक ऐसा रहेगा, एक ऐसा रहेगा, फिर से एक ऐसा रहेगा, ठीक है, एक ऐसा रहेगा। अब ये यहां से क्या बनाने वाले हैं, अगले पेज पे चलते हैं। ये यहां पे क्या करेंगे, अब ध्यान से समझना इस चीज को, ये वाला जो पार्ट रहेगा ना वो इससे अतिव्यापित हो जाएगा, ठीक है। इसको बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, वापस से, ठीक है, ये बना। अब यहां पे दूसरा वाला जो रहेगा उसको कैसे करोगे भाई, ऐसे ऐसे और ऐसे करके ऐसे करो, दोनों समान है, ठीक है। ये चित्रकला इतनी अच्छी नहीं है इसलिए ये नहीं हो पा रहा, ठीक है। बाकी यहाँ पे दोनों के दोनों सेम है। और यहाँ पे देखो भैया ये क्या हो गया, ये आपकी ओवरलैपिंग अतिव्यापन यहाँ पे समाप्त हो गया, ठीक है। तो आपको जो स्ट्रक्चर फाइनली दिखाई देगा वो कुछ इस प्रकार का यहाँ पे दिखाई देगा, ठीक है। क्लियर है इतनी बात, ठीक है। स्क्रीनशॉट लेने का मौका बिल्कुल दिया जाएगा, चिंता मत कीजिए। चलो जी बढ़ते हैं आगे। अगला जो है, पहला हमने क्या पढ़ा यहाँ पे, पहला अतिव्यापन पढ़ा अक्षीय अतिव्यापन। अब आई बात आएगी यहाँ पे किसकी, पाई बॉन्ड की। सर पाई बॉन्ड किस जगह पे बनता है, तो पाई बॉन्ड के लिए आपको जानना पड़ेगा यहाँ पे क्या, लेटरल ओवरलैपिंग, जिससे बोला जाता है क्या, पार्श्व अतिव्यापन। पार्श्व अतिव्यापन यदि हम देखें तो कुछ इस प्रकार का यहाँ पे नजर आएगा, ठीक है। अच्छा पार्श्व अतिव्यापन में क्या होता है, अच्छा एक बात बताओ, जैसे ही यहाँ पे से इधर यदि आ रहा है ये, ये तो क्या हो गया यहाँ पे एक्सियल हो गया। अब यदि ये दोनों ही जो है ना वो यदि इस प्रकार से आ जाए, यदि ये दोनों इस प्रकार से आ जाए कि लंबवत आ जाए अक्ष के, क्या बोला मैंने यहाँ पे, इस वाली अक्ष के यदि ये लंबवत आ जाए, तो अब यहाँ पे जो ये ओवरलैपिंग करेंगे ना वो ओवरलैपिंग कौन सी होगी, पार्श्व अतिव्यापन उसे बोला जाएगा। यानी कि इस प्रकार का अतिव्यापन कब होता है, जब इनके अंतर नाभिकीय अक्ष के लंबवत ये होते हैं, यानी कि इनके इंटरन्यूक्लियर एक्सिस के ये परपेंडिकुलर होंगे तभी जाकर के ये अतिव्यापन होगा, और वहां पे फलस्वरूप कौन सा बॉन्ड बनने वाला है, पाई बंध, बोले तो पी बॉन्ड बनने वाला है। अच्छा इसको समझिएगा, एग्जाम्पल, पहला एग्जाम्पल मैं लेने जा रहा हूं यहां पे क्या, पी पी, क्या बोला मैंने, पी पी। अच्छा पी का शेप सर ऐसा कुछ था क्या, बिल्कुल सही बात है, यहां पे भी ऐसा ही था, बिल्कुल सही बात है। ये लो जी, ये इनका एक्सिस हो गया। अब यहाँ पे क्या करेगा, ये इधर आएगा, ये इधर आएगा और यहाँ पे मिक्स हो जाएगा। इसके बाद में जो आपका डायग्राम बनने वाला है ना, वो सिर्फ और सिर्फ याद कर लो एग्जाम की दृष्टि से, ठीक है। इसमें कोई आपको पीएचडी करनी नहीं है, ठीक है जी। चलो जी, इसके बाद में जो यहाँ पे पाई बॉन्ड बनेगा वो कुछ इस प्रकार से बनेगा। बना के दिखा देता हूं कैसे ये बनेगा। क्या भाई, जैसे ही ये वाली एक्सिस है, ठीक है, तो यहां से कुछ इस प्रकार से, और इसकी क्या करोगे, इसका रिफ्लेक्शन नीचे लेकर के आ जाओगे, ठीक है। ये कुछ इस प्रकार से यहाँ पे बन जाएगा, ठीक है। ये सेम रहेंगे, ठीक है। इसको आप यहाँ पे देख सकते हो, ये काफी अच्छा बना हुआ है यहाँ पे, ठीक है। चलो जी, अब अगली हम बात करते हैं यहाँ पे किसकी। पहले तो हमने पी, पी की बात की है, अब यहाँ पे क्या बात करेंगे, पी वाई और D X Y. Sir P Y का डायग्राम तो पता है, डी एक्स वाई का भी पता है, हमने पढ़ा हुआ है अच्छे से। पी वाई का भैया ये हो गया। अच्छा डी वाई का क्या होगा सर, डी वाई का, डी एक्स वाई का क्या होगा, ऐसे ऐसे करके, ठीक है, 45 डिग्री एंगल पे चार चार पत्तियां लगानी है। चलो जी, कैसे होगा देखेंगे, इस प्रकार से, और यही डाइंग कहां पे ऐसे, ये एक्सिस इसकी हो जाएगी। उसके बाद में, उसके बाद में अच्छा आपने ये वाली चीज तो देख ली ना, यहाँ पे ये वाला बनेगा। अब यदि मैं यहाँ पे डी वाला कक्षक लेके आ रहा हूं ना, तो कुछ भी मत करो, यही डायग्राम है, सेम टू सेम है, बस यहाँ पे एक एक गुंडी छोटी सी पहना दो ऐसे करके, ठीक है। ये हो गया आपका क्या है यहाँ पे भैया, पी वाई और डी एक्स वाई का डायग्राम। क्लियर है इतनी बात, ठीक है। एग्जाम में सीधा पूछा जाएगा, सीधा उसके मुंह पे मारना है कॉपी पे, ठीक है। चलो जी आगे देखो, example number three. Example number three, अब क्या कर रहे हैं, डी एक्स वाई, और इधर भी क्या ले लिया, डी एक्स वाई, ये फिर से, ये फिर से। अब देखना सेम टू सेम चीज है। सबसे पहला क्या पढ़ा था, सबसे पहला क्या पड़ेगा, सबसे पहला पड़ेगा भैया यहाँ पे नॉर्मल चल रहा था, फिर उसके बाद में हमने क्या किया, अगले वाले में गुंडी पहना दी दोनों तरफ। अब अगले वाले में क्या करोगे, सेम टू सेम रखो, ये वाला जो है ना उसको फिर से यहाँ पे ऐसे कर दो, ये लो। डायग्राम कहाँ अलग है, डायग्राम बिल्कुल भी अलग नहीं है। ये देखो यहाँ पे ये बन गया पाई बॉन्ड। क्लियर है भाई, कोई दिक्कत यहाँ पे कोई समस्या हो तो बता दो, वरना आगे बढ़ जाएं, ठीक है। चलो जी अब आगे देखना, अगला एक प्रकार होता है, उसे बोला जाता है जीरो ओवरलैपिंग। क्या बोला जाता है, जीरो ओवरलैपिंग, शून्य अतिव्यापन। सर इससे पता ऐसे ही चल रहा है, क्या पता चल रहा है यहां पे, यह पता चल रहा है कि भैया यहां पे ओवरलैपिंग होगी ही नहीं। अब ये किस किस केस में नहीं होगी, दो तीन केस बता रहा हूं, उनको सिर्फ याद रख लेना एग्जाम की दृष्टि से। यदि इधर से एस आ रहा है और इधर से पी ये वाला आ रहा है, तो यहां पे देखो यदि ऐसे जाएगा, इधर गया गया, ये तो यहां फिट हो गया, ठीक है, अंदर वो घुसने ही नहीं देगा उसके, तो वहां पे क्या होगा, वहां पे ओवरलैपिंग होगी ही नहीं, ठीक है। अच्छा सर दूसरा उदाहरण क्या है, मान लीजिए एक पी इधर से आया, एक पी इधर से आया, तो वापस से वही कंडीशन है, ठीक है, क्योंकि इसको देख लो यहां से, इसको यदि मैं यहां से ऐसे कर देता हूं, यहां से मिटा रहा हूं इसको, तो ये आपको इधर से आधा सर्किल ही तो नजर आ रहा है, ये वापस से जाएगा, फिर से अतिव्यापन नहीं होगा, ये लो क्लियर है इतनी बात? बढ़े आगे, अगला एग्जाम्पल देखो सर, ये आ गया और यहाँ पे डी एक्स वाई भी आ गया, तो इसको फिर से देखो, इसको ऐसे काट लो, इसको भूल जाओ कि ये भी कुछ है, यहां से जाओगे वापस से सर वही बात, अंदर घुसने नहीं दे रहा, यानी कि ये अतिव्यापन भी नहीं हो सकता, जीरो ओवरलैपिंग। क्लियर है इतनी बात? कोई दिक्कत हो तो बताओ, वरना आगे बढ़ जाए। चलो जी, अब आगे बढ़ते हैं कहानी को लेकर के। अगला जो यहाँ पे ओवरलैपिंग है वो है क्या, डेल्टा ओवरलैपिंग। इसको मैं पहले ही लिख देता हूं भैया, आपके सिलेबस में नहीं है, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ आपके यहाँ पे नॉलेज के लिए बता रहा हूं, ये भी कुछ चीज होती है। इसमें आप क्या करोगे, ध्यान से देखना, यहाँ पे ओवरलैपिंग कैसे होती है, जो यहाँ पे इस तरह के दो डायग्राम बने हुए ना सेम सेम वाले, वो बनाने हैं, ठीक है। उसके बाद में ये वाला जो रहेगा ना वो तो किससे ओवरलैप करेगा यहाँ पे जाकर के, इससे, और ये वाला किससे करेगा यहाँ पे, ठीक है। अच्छा ये वाला कहाँ पे करेगा, इससे, और ये वाला कहाँ पे करेगा भैया, इससे। ये हो गया डेल ओवरलैपिंग। ये याद नहीं रखना है, बस थोड़ा सा पता होना चाहिए कि हाँ ये भी कोई चीज़ होती है। कभी कोई पूछ ले आपसे कि हाँ जीरो ओवरलैपिंग क्या होती है, तो आप पूछ लेना भैया डेल ओवरलैपिंग क्या होगी, ठीक है, वो यहीं पे खत्म हो जाएगा। चलो जी, अब बढ़ते हैं यहाँ पे सर इनकी स्ट्रेंथ देखना। तीन चीजें बताइए मैंने, क्या, डेल सिग्मा, पाई, और उसके बाद में क्या बताया भैया, डेल। अब सर इनका जो क्रम रहेगा ना वो क्या रहेगा। अच्छा सबसे पहले अपन ने क्या पढ़ा था बताओ मुझे, सबसे पहले क्या पढ़ा था, तो आप बोलेंगे सर सिग्मा पढ़ा था। अच्छा उसके बाद में क्या पढ़ा था, एक छोड़ दो, ये सबसे लास्ट में और ये इसके बीच में तीसरे नंबर का, ठीक है। यानी कि सबसे पहले मैंने सिग्मा पढ़ा था, सबसे स्ट्रोंग भी वही होगा, ठीक है। और जो अपने सिलेबस में दूसरा जो है ना पाई, वो सबसे वीक होगा, और जो सिलेबस में नहीं है वो बीच का होगा, ठीक है। तो वो क्या हो जाएगा यहाँ पे ये। अच्छा इससे यदि एक कंक्लूजन निकालना चाहूँ तो यहाँ से एक और चीज लिख सकता हूँ क्या, कि सिग्मा जो रहेगा वो पाई से क्या रहेगा, स्ट्रेंथ में मजबूत रहेगा। सर इसका कारण क्या है, कारण कभी पूछा जाता है क्या? बिल्कुल पूछा गया है, पिछले साल ही पूछा गया है, ठीक है। यदि इसकी बात करें तो ये नीट में आया हुआ प्रश्न है आपका, ठीक है, नीट में ही पूछा गया है, पहले भी कभी जेई में पूछा गया हो तो बात अलग है। इसमें रीजन ये रहेगा कि भैया सिग्मा बंध के जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ना वो क्या होते हैं, नाभिक के नजदीक होते हैं, और आपको पता है भैया जो नाभिक के नजदीक होगा ना वो क्या करेगा, यहाँ पे ज्यादा मजबूती दिखाएगा, ज्यादा अपनी धौंस दिखाता है, ठीक है, क्योंकि ये नाभिक के नजदीक है, नाभिक से दोस्ती हो रही है। और यहाँ पे क्या होगा, पाई बंध जो रहेगा वो सिग्मा से क्या हो जाएगा, वीक हो जाएगा, यानी कि जो सिग्मा रहेगा वो क्या हो जाएगा, पाई से मजबूत हो जाएगा। क्या इतनी बात क्लियर है? ठीक है, ओवरलैपिंग खत्म। हाँ बिल्कुल यहीं पे खत्म है, बस इसकी दो कमियां रह गई भैया। ये क्या है, वीबीटी का एक कॉन्सेप्ट था, इसमें भी यहाँ पे दो कमियां रह गई। कौन सी? सर लुईस ने भी नहीं बताया था कि अणु का स्ट्रक्चर क्या होगा, शेप क्या होगी, इन्होंने भी नहीं बताया भैया क्या होने वाली है, यानी कि अणु की आकृति के बारे में कोई बात नहीं की गई है। अच्छा, जब आप यहाँ पे क्लास ट्वेल्थ में सॉलिड स्टेट पढ़ेंगे, वहां पे आएगा क्या, चुंबकीय गुण, वहां पे हम पढ़ेंगे, इन्होंने तो बताया ही नहीं, तो ये इसकी कमी रह गई, ठीक है। चलो जी, अब यदि इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो आप ले सकते हो, मौका दे रहा हूं, फटाफट से लीजिएगा, मैं जहां से बोलूं वहां से स्क्रीनशॉट लेना स्टार्ट करना। चलो जी, सबसे पहले क्या पढ़ा था, एक्सियल ओवरलैपिंग, ठीक है। ये ले लो, जो जो कंप्यूटराइज लिखा हुआ है वो वो आप स्क्रीनशॉट आराम आराम से ले लो, ठीक है। काफी अच्छी ड्राइंग है, मस्त, इसको देख लो। उसके बाद में जीरो ओवरलैपिंग के बारे में देख लो, इसको याद करने की जरूरत नहीं है, स्ट्रेंथ के बारे में देख लो, ठीक है। देख लो भाई स्ट्रेंथ के बारे में और यहाँ पे डेल के बारे में। चलो भाई, अब भाई ले ले स्क्रीनशॉट। चलो भाई अब बढ़ते हैं भाई यहाँ पे किसकी तरफ। अब हमने यहाँ पे क्या पढ़ लिया, अतिव्यापन पूरा पढ़ लिया, वीबीटी का कॉन्सेप्ट पूरा जान लिया, आयनिक बंध पढ़ लिया, कोवेलेंट बॉन्ड पढ़ लिया, बचा क्या है संकरण। संकरण की आवश्यकता क्यों हुई, हाइब्रिडाइजेशन की आवश्यकता क्यों पड़ी, इस बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। संकरण तो अगले क्लास में स्टार्ट कर पाएंगे, ठीक है। चलो जी, संकरण की यदि मैं बात करता हूं तो आपने बहुत ही प्यारा स्ट्रक्चर देखा था यार, क्या सी एच फोर का, ठीक है। अच्छा सी एच फोर को मैं समझा देता हूं एक बार, ध्यान से देखना भाई, ठीक है। सी एच फोर, तो आप बोलोगे सर यहाँ पे सबसे पहला हमारा काम क्या रहता है, सेंट्रल एटम को पहचानना। सेंट्रल एटम किसे बोला जाता है सर, केंद्रीय परमाणु होता है सेंट्रल एटम। सेंट्रल एटम जो संख्या में न्यूनतम हो, संख्या में न्यूनतम आपको बिल्कुल आंखें फाड़ फाड़ के देखो कौन सा दिख रहा है, तो आप बोलोगे सर ये रहा, ये भाई यहाँ पे बैठा हुआ है कार्बन। कार्बन को उठाओ, पकड़ो यहाँ से, क्यों बैठा रखा है। परमाणु क्रमांक कितना भाई, छः होता है। इलेक्ट्रॉन्स भी कितने होते हैं, छः होते हैं। अच्छा जी, जान निकल जाएगी जब आपसे यहाँ पे क्या पूछूंगा मैं, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, कुछ भी यहाँ पे मुश्किल नहीं है। One S two, two S two, two P two, ठीक है, तीन चार पाँच मत कर देना, ठीक है। अच्छा जी, अब इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान से भरो। अब यदि मैं ग्राउंड स्टेट में इलेक्ट्रॉन्स डालता हूँ, ग्राउंड स्टेट में यदि मैं बात करता हूँ यहाँ पे, तो ध्यान दीजिएगा ग्राउंड स्टेट में क्या करूंगा यहाँ पे, तो आप देखें सर वैलेंसी शेल कौन सा है यहाँ पे, वैलेंसी शेल यानी कि संयोजी कोश, तो आप बोलेंगे सर ई वाला, ठीक है। कितना आ रहा है, टू एस और टू पी मुझे बनाना है। चलो जी टू एस और ये टू पी, एक दो। अच्छा टू एस में कितने हैं, टू एस में दो हैं, तो दो डाल दो यहाँ पे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये दो यहाँ पे पटक दिया, ठीक है भाई, बढ़े आगे। अच्छा जी, अब सर यहाँ पे टू पी में भी कितने हैं, टू पी में भी दो ही है, तो आप भरने का क्या तरीका रहता है यार, ऐसे मत भर देना, ये लो, ये तो कोई नियम ही नहीं हुआ, ठीक है, इसकी तो हमने पालना ही नहीं की यहाँ पे, तो एक तो यहाँ पे डालो, ठीक है, और एक कहाँ पे भरो, यहाँ पे। अब आपको यहाँ पे एक चीज़ मैंने बताई थी, रिवीजन हो जाएगा बढ़िया है ना, कि भाई जो सिग्मा बॉन्ड बनेंगे ना, कितने बनेंगे, जितने नंबर ऑफ अयुग्मित इलेक्ट्रॉन हो, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन हो। अच्छा, नंबर ऑफ अयुग्मित इलेक्ट्रॉन कितने नजर आ रहे हैं, तो आप बोलेंगे सर ये नजर आ रहे हैं, ये तो पार्ट लेगा नहीं, ये और ये हो रहे हैं, दो हो रहे हैं, लेकिन भैया फिर यहाँ पे सी एच फोर कैसे बन गया, ठीक है। तो इसका मतलब सर यहाँ पे कुछ आपने एक और चीज़ बताई थी कि एक्साइटेड स्टेट में देखेंगे, फिर एक्साइटेड स्टेट में यहाँ पे बातें देखेंगे। एक्साइटेड स्टेट की बात करेंगे तो एक्साइटेड स्टेट में क्या होता है आपको पता है अच्छे से कि सर जो ये वाला इलेक्ट्रॉन होता है वो कहाँ पे चला जाएगा, यहाँ पे, क्योंकि इसके बाद में इसके पास में खाली है जगह, तो ये इसके यहाँ पे भाड़े से चला जाएगा। ये लो भाई रेंट दे देगा, कोई दिक्कत नहीं है। एक यहाँ भर दिया, एक यहाँ भर दिया, एक यहाँ भर दिया, एक यहाँ भर दिया। अब गिन लो कितने यहाँ पे अनपेयर हो रहे हैं, तो आप बोलेंगे सर एक दो तीन चार, और यहाँ पे चार अनपेयर हैं तो सिग्मा बॉन्ड भी कितने बने, चार बने, और हाइड्रोजन है यहाँ पे तो उसको भी कितने चाहिए, एक एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो वहां पे चार सिग्मा बॉन्ड ये बना लेगा। ठीक है, स्ट्रक्चर कैसा रहेगा ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पे एक बात को देखो, यदि मैं इस वाली जगह पे देखता हूं तो ये क्या है, एस है, ये क्या, ये क्या है भाई, यहाँ पे पी है। तो आप देखेंगे सर जो एस का जो यहाँ पे आकृति हमने पढ़ी थी, आकार हमने देखा तो वो क्या था, गोलाकार था। तो ये लो भाई ये एक गोला हो गया। अच्छा पी के कितने हैं, तो आप बोलोगे सर एक दो तीन, तो पी के यहाँ पे तीन लग गए। चलो जी, ये तो किसकी बात थी, ये कार्बन का। अब ये किससे मेल करेंगे यहाँ पे, हाइड्रोजन से, और हाइड्रोजन को पता ही आपको वन एस वन होता है, तो एस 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 तीन एस आ जाएंगे यहाँ पे, एक दो तीन, सॉरी चार आ जाएंगे, ये हो गया चार, तीन तो यहाँ पे पी के साथ में, एक यहाँ पे। अब देखो इसको ध्यान से समझो थोड़ा, है ना, ये वाला एस इस वाले एस से मिलेगा, एस एस बन गया। अच्छा अब बात थोड़ी सी यहाँ पे समझ में आने लगेगी, कंफ्यूजन कहाँ पे होगा कि सर जब ये इससे मिल रहा है, ये इससे मिल रहा है, ये इससे मिल रहा है, तो यहाँ पे तो शेप कौन सी देगा, ये एसपी वाली देगा। लेकिन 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 जब इसका स्ट्रक्चर बनाया जाता है, जब इसकी संरचना बनाई जाती है, तो यहाँ पे कार्बन को ऐसे ऐसे करके रखा जाता है। ये एक्चुअली लेबोरेटरी में देखा गया है, प्रयोगशाला में देखा गया है कि इसका स्ट्रक्चर ऐसा होता है। ठीक है, पहले तो थ्योरी में ये बोल दिया कि हाँ भैया ओवरलैपिंग होती है, ये सब होता है, लेकिन बाद में प्रयोगशाला में देखा तो देखा यार ये क्या हो गया। तो फिर वहां से जनरेट हुआ एक क्वेश्चन। क्वेश्चन बहुत ही बड़ा है। क्वेश्चन क्या है कि भाई यदि यहां पे बात करें तो समान यहां पे होने चाहिए, ठीक है, समान तो ये है नहीं। अब यहां पे बात ये थी कि जो यहां पे पूरे के पूरे जो बॉन्ड दिखाई दे रहे हैं ना, ये वाले, ये क्या है, आइडेंटिकल होते हैं। अब ये आइडेंटिकल हो रहे हैं क्यों, यानी कि जितने भी बॉन्ड यहां पे मुझे नजर आते हैं, all four bonds are identical, why? ये यहां पे क्वेश्चन आ गया और इसी ने वैज्ञानिकों के यहां पे मस्तिष्क को झंझोड़ दिया। ये क्या अब आपदा आ गई यहां पे। अब इसको यहां पे सोल्व करने के लिए हम देखेंगे क्या अगला कॉन्सेप्ट, संकरण यानी कि हाइब्रिडाइजेशन। यानी कि हाइब्रिडाइजेशन की आवश्यकता क्यों पड़ी, क्योंकि यहाँ पे सी एच फोर ने थोड़े से यहाँ पे घपले कर दिए थे। ठीक है, तो सी एच फोर यहाँ पे इस प्रकार से नजर आया, लेकिन लास्ट में हमने देखा कि ये जो यहाँ पे बॉन्ड बन रहे हैं ये क्या है, आइडेंटिकल है। क्लियर है इतनी बात? ठीक है, तो अगली क्लास में हम जानेंगे कि संकरण क्या है, उसके बारे में बहुत ही अच्छे तरीके से चर्चा करेंगे। दो क्लास ले लेंगे लेकिन अच्छे से पढ़ेंगे। ठीक है, उसके बाद को-, कोऑर्डिनेशन बॉन्ड बड़ा, पड़ा, पड़ा हुआ है। ठीक है, उसके बाद में फॉर्मल चार्ज आपका बचा हुआ है, उसके बाद में एक बहुत ही प्यारी थ्योरी हम पढ़ेंगे। मिलते हैं अगली क्लास में, धन्यवाद।